हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी के अपने रॉयल इंडिया में। दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा था कि आप video editing कैसे करते हैं। तो आज हम वही video editing के बारे में बताएंगे कि आ, हम video editing किस ऐप से करते हैं। और अगर आप एक यूट्यूबर हो तो आपके लिए यह बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी होगी। वीडियो के साथ बने रहिए और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
तो दोस्तों, हमें क्या करना है, सिंपली अपने मोबाइल फ़ोन पर आना है। मोबाइल फ़ोन के डिस्प्ले पर आ जाने के बाद प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ सर्च बार में हम क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे, लिखेंगे V N video editor maker vlog now. इसको इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करेंगे। ओपन कर लेने के बाद आप देख सकते हैं, तो ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे प्लस आइकन का सिंबल है, इस पर क्लिक करेंगे। प्लस आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट है, उस पर क्लिक करेंगे। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद हम एक कोई सा भी वीडियो यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हम इस वीडियो को सिलेक्ट करते हैं और इसको ओके कर देते हैं। तो दोस्तों, ओके करने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरा वीडियो जो है एडिट होने के लिए यहाँ पे आ गया है। एडिट होने के लिए आ गया है इस फाइल में। तो इसको हम चला कर देखते हैं, तो अच्छे से वर्क कर रहा है। उसके बाद क्या करेंगे, सब सबसे लास्ट में जाएंगे और यहाँ पे एक वीडियो के बाद में जब वीडियो ख़त्म होता है तो एक डायरेक्टेड बाय इनपुट टाइटल आ जाता है। तो यहाँ से इसको हम डिलीट करेंगे। डिलीट कर देने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ से मेरा वीडियो जो है एडिटिंग के लिए तैयार है। अब यहाँ से हम टेक्स्ट टाइप कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से हम स्प्लिट कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं, इफेक्ट्स लगा सकते हैं, फ़िल्टर लगा सकते हैं, टेम्पलेट कर सकते हैं। अगर मान के चलिए कि हमको यहाँ का कोई भी इधर लेफ्ट का या फिर राइट का हिस्सा हटाना है तो हम यहाँ से स्प्लिट कर देंगे। स्प्लिट करने के बाद हमको ये वाला हिस्सा पसंद नहीं है तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से डिलीट कर देंगे। डिलीट कर देने के बाद आप देख देख सकते हैं कि इधर वाला हिस्सा जो लेफ़्ट वाला हिस्सा है वो ख़त्म हो चुका है। और अगर हम अपने चैनल पे अपना चैनल का लोगो लगाना चाहते हैं तो सिंपली क्या करेंगे, इस प्लस आइकन वाले पर क्लिक करेंगे। प्लस आइकन वाले पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक वीडियो और फ़ोटो का ऑप्शन है। तो इस वीडियो और फ़ोटो वाले पर क्लिक करेंगे।
वीडियो फ़ोटो वाले पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक फ़ोटो का ऑप्शन है। फ़ोटो का ऑप्शन है तो हम फ़ोटो वाले पे क्लिक करेंगे। फ़ोटो वाले पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मेरा चैनल का लोगो ऊपर में ही रखा हुआ है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। चैनल का लोगो मेरे वीडियो पर आ गया है और आप देख सकते हैं कि हम यहाँ से चैनल के लोगो को छोटा या फिर बड़ा करके अपने तरह से कहीं एडजस्ट कर देंगे एक साइड में। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा चैनल का लोगो लग चुका है और हम पूरे अपने वीडियो में अपने चैनल का लोगो को लगाना चाहते हैं तो सिंपली हम क्या करेंगे, इस चैनल वाले पे क्लिक करेंगे, लोगो वाले पे। और लोगो वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ से हम इसको स्क्रॉल करके लेके जाएंगे और पूरे वीडियो में अप्लाई कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से मेरा पूरा वीडियो में चैनल का लोगो लग चुका है। उसके बाद हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से अगर हमको किसी म्यूजिक लेना है तो हम यहाँ म्यूजिक वाले पे क्लिक करेंगे। म्यूजिक वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको तीन ऑप्शन दिया जाता है, म्यूजिक, इफेक्ट और रिकॉर्डिंग का। तो हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से म्यूजिक पर क्लिक करेंगे। म्यूजिक पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारा म्यूजिक आ गया है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ रॉयल इंडिया का एक म्यूजिक है तो यहाँ से हम चूज़ कर लेंगे। और हमको यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है कि आप अपने म्यूजिक के वॉल्यूम को कम रखना चाहते हैं या फिर बेसी रखना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे सौ परसेंट ही रखते हैं और इसको ओके कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैं वीडियो में मेरा म्यूजिक जो है पूरा लग चुका है। और अगर मान के चलिए कि यहाँ से हमको अपने वीडियो को स्पीड हाई करना है या फिर स्पीड कम करना है तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि स्पीड में जाएंगे। स्पीड में जाने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ से अगर ऊपर करते हैं तो शुरुआती का कुछ सेकेंड जो है वो फास्ट में आएगा, उसके बाद स्लो हो जाएगा। पूरा फास्ट में लाने के लिए हमको क्या करना है, इस अपने तरह से इसको एडजस्ट कर लेना है और छोड़ देना है। अगर हम स्लो करना चाहते हैं तो इसको हमको नीचे करना है और उसके बाद इसको भी नीचे करना है, इसको भी अपने तरह से एडजस्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ से मेरा वीडियो का जो स्पीड मौसम है वो कम ही हो रहा है और बेसी हो रहा है। अब सिंपली हम क्या करेंगे कि यहाँ से हम फ़िल्टर किसी एक को ले लेते हैं। फ़िल्टर लेकर के हम अपने वीडियो को ओके करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर में एक्सपोर्ट और सेव और ठीक उसके बगल में एक ओरिजिनल का ऑप्शन है। तो ओरिजिनल के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे।
उसके बाद यहाँ पे बोल रहा है कि आप फ्रेम रेशियो कौन सा रखना चाहते हैं। अगर हम यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहे हैं तो हम सिंपली यूट्यूब पे क्लिक करेंगे। यूट्यूब पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो साइज़ है फ्रेम का वो यूट्यूब का आ गया है। तो दोस्तों मेरा वीडियो तो पूरा कंप्लीट हो गया और हम सिंपली क्या करते हैं कि यहाँ से एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन है तो एक्सपोर्ट वाले पे क्लिक करते हैं और आप देख सकते हैं कि मेरा वीडियो एक्सपोर्टिंग हो रहा है, जो सिंपली मेरा वीडियो जो है गैलरी में जाकर के सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्सपोर्टिंग के लिए कुछ सेकंड लगते हैं और उसके बाद आपका एक्सपोर्टिंग वीडियो हो जाता है। तो सिंपली हम यहाँ से क्या करेंगे, इसमें कुछ टाइटल डिस्क्रिप्शन कुछ नहीं लिखना है, यहाँ पे सेव टू एल्बम पे क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं कि मेरा वीडियो जो है सेव हो चुका है। तो यहाँ पे हम एडिशन में जाएंगे और अपने वीडियो को देखेंगे कि मेरा वीडियो सेव हो गया है या फिर नहीं। तो आप दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा वीडियो जो है सेव हो चुका है। तो दोस्तों आज आप लोगों ने देखा कि कैसे बगैर वाटर मार्क के एक प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग कैसे होता है। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं किसी अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।